अक्सर माता पिता बच्चपन से ही बच्चों को यादर डालते हैं कि हमेशा उन्हें एक दूसरे के साथ अपनी चीजे शेयर करने चाहिए लेकिन क्या आप जानते हैं कि कई बार एक दूसरे के साथ चीजे शेयर करना आपकी सेहत पर भारी पड़ सकता है अक्सर घर आए महमानों को आप सभी अपना बाथरूम यूज करने या घर में इधर उधर जाने के लिए अपनी चपले देते होंगे लेकिन ऐसा करना आपके पैरों की सेहत के लिए ठीक नहीं है आप शायद ही जानते हूँ कि ऐसा करने साथ आपके पैरों में फंगल इंस्फेक्शन हो सकता है महिलाए अक्सर एक दूसरे के साथ लिपस्टिक शेयर करती देखी जाती हैं लेकिन ऐसा करना आपके होटों के लिए नुकसान दे हैं अंजाने में ही सही पर लिपस्टिक के जरी आप कई तरह के दादों को निमंत्रन दे सकते हैं सबसे जादा इंफेक्शन एक दूसरे के तॉलिया के इस्तमाल करने से फैलते हैं दूसरे व्यक्ति के पसीने से फैलने वाली किटानू तॉलिय से असानी सा आपकी शेहत बिगाड सकते हैं दूसरे व्यक्ति का कंगा इस्तमाल करने से उसके सिर में रहने वाली डेंडरफ या किटानू आपके सिर पर संक्रमित हो सकते हैं कई बार ओफिस में काम करते समय हम एक दूसरे को earphone यूज़ कर लेते हैं ऐसा करने से दूसरे इंसान की ear wax के bacteria की वज़े से आपके कान में infection का खतरा बढ़ सकता है नेक्स्ट तो नाइन नियूजरूम की रिपोर्ट